हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्टॉक मार्केट के, इंडियन स्टॉक मार्केट के सबसे बड़े मेगा मर्जर की, HDFC, HDFC bank. दोस्तों अब आपको देखने को मिलेगा कि जो HDFC है वो HDFC bank के अंदर आपको मर्ज होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड ये मार्केट के लिए अपने आप में बहुत बड़ा खबर था, जिसके कारण अगर अभी आप देखेंगे तो निफ्टी 18,000 के लेवल को ब्रेक कर चुका है। और मार्केट को याद रखिएगा, HDFC और HDFC bank 14% तक कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, यानी निफ्टी का 14% कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। और ये दोनों ही काफ़ी है मार्केट को या तो गिराने में या तो बढ़ाने में। और आज अगर आप देखेंगे तो मार्केट को भगाते हुए देखने को मिल रहे हैं HDFC और HDFC bank. तो ऐसा हुआ क्या है, इस मर्जर का मतलब क्या है, 42 शेयर वाली बात क्या है, इस सबको समझाऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों आज सुबह सुबह खबर निकल के आती है कि HDFC का HDFC bank के अंदर विलय होता हुआ देखने को मिलने वाला है, मर्जर होता हुआ देखने को मिलने वाला है। और अब HDFC जो है वो HDFC bank के अंदर शामिल हो जाएगा। इससे HDFC bank जो है वो 100% पब्लिक एंटिटी आपको बनती हुई देखने को मिलेगी। और सबसे पहली बात तो देखिए ये है कि HDFC bank and HDFC both are big giants in the stock market, Indian stock market. अगर आप देखेंगे ये दोनों काफ़ी है मार्केट को हिलाने के लिए, और वही होता हुआ देखने को मिला है। निफ्टी 400 पॉइंट्स के आसपास ऊपर होना बहुत बड़ी बात है, जो सिर्फ HDFC, HDFC bank करते हुए देखने को मिले। अब सबसे पहली बात तो देखिए मर्जर की ज़रूरत क्यों थी। अगर अभी आप देखेंगे तो दोस्तों HDFC और HDFC bank का काम जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। बस हाँ, HDFC एक बैंक है, सबको लोन देता हुआ देखने को मिलता है, और ये एक हाउसिंग डेवलपमेंट कंपनी है। अब इससे होता क्या था दोस्तों, कंपनी को काफ़ी कुछ जगह पे दिक्कतें आती थी। बेसिकली दिक्कतें बहुत बड़ी नहीं थी, लेकिन इससे कंपनी को कुछ फ़ायदा नहीं था। तो कंपनी का ये मानना था, और ये बात जो थी मर्जर की, ये काफ़ी सालों से चलती आ रही है, आज की बात नहीं है, काफ़ी सालों से चलती आ रही है। और इस मर्जर से होगा क्या कि कंपनी के एसेट्स लाइबिलिटीज ऑलमोस्ट सेम आपको होती हुई देखने को मिलेगी। सेम इन the sense कि देखिए एक कंपनी में ट्रांसफर होती हुई देखने को मिलेगी, और कंपनी को ज़्यादा स्टॉक एक्सचेंजेस को भी देखिए हर बात पे अलग-अलग रीज़न देने पड़ते थे। कंपनी से अगर मांगते थे कोई सवाल, वो ज़्यादा कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। बट हाँ, जो प्रोसेस था वो दोस्तों ईज आउट करने के लिए HDFC को HDFC bank के अंदर मर्ज कर दिया गया है। और ये जो बात थी, जैसे मैंने कहा, बहुत सालों से चली आ रही थी, आज कंपनी के द्वारा उसको पूरा कर दिया गया है। और ये इन्वेस्टर्स के लिए बढ़िया खबर है। क्यों बढ़िया खबर है? सबसे पहली बात तो अगर आप देखेंगे तो अब आपको देखने को मिलेगा कि जो HDFC, HDFC bank है, उनकी मार्केट कैपिटल दोनों कंबाइंड हो जाएगी, उससे मार्केट कैप बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। दूसरी बात क्या है कि अब अगर आप देखेंगे तो HDFC bank और बड़ा होता हुआ देखने को मिलेगा, और ज़्यादा देखिए आपको कह सकते हैं कि HDFC bank के अंदर पावर आती हुई देखने को मिलेगी। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। अब सबसे पहले कंपनी ने क्या कहा है, देखिए कंपनी की बोर्ड मीट हुई थी उसमें तय किया गया है directors of HDFC Bank Limited at its meeting today on fourth of April has decided of amalgamation, amalgamation यानी मर्जर किस किस का होता हुआ देखने को मिलेगा, HDFC investment limited, HDFC holdings limited into HDFC finance corporation. तो HDFC दोस्तों अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले क्या किया गया है, HDFC के अंदर दो को इन अंदर डाल दिया गया है, HDFC investment और HDFC holding. HDFC investment और HDFC holdings वो दो कंपनीज है जो देखिए दूसरी कंपनीज के अंदर इन्वेस्टमेंट करती है। अगर आप देखेंगे बहुत सारी कंपनीज के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि HDFC investment की होल्डिंग्स है, तो वो जो है वो अब पूरी तरीके से HDFC के अंदर चली गई है और HDFC को HDFC bank के अंदर पूरा मर्ज कर दिया गया है। तो अगर आप देखेंगे जो प्रोसेस थी इसमें सबसे पहले उन दो कंपनीज को HDFC के अंदर जोड़ा गया और पूरे HDFC को HDFC bank के अंदर जोड़ दिया गया है। लेकिन अभी भी देखिए बहुत सारा डाउट डेफिनेटली रहेगा, because अगर आप देखेंगे HDFC की बहुत सारी कंपनीज है, HDFC AMC हो गई। अब HDFC AMC का क्या होगा, तो देखिए HDFC AMC के ऊपर कंपनी के द्वारा कोई क्लैरिफिकेशन निकल के नहीं आया है। वो क्लैरिफिकेशन मुझे लगता है कि थोड़ी देर, देर बाद जब कंपनी की प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी आता हुआ देखने को मिलेगा। बट ठीक है, ये जो भी है आगे आगे अगर आप देखेंगे और क्या होता हुआ देखने को मिला है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ शेयर्स के बारे में। अब अगर आप HDFC के, HDFC bank के शेयर्स होल्ड करते हैं, अगर दोस्तों आप यहाँ पर HDFC के 25 शेयर होल्ड करते हैं, कितने 25 शेयर्स अगर आप HDFC के होल्ड करते हैं तो आपको टोटल 42 शेयर्स मिलते हुए देखने को मिलेंगे HDFC bank के। यानी अगर आपके पास 25 शेयर है HDFC के तो उसके बदले आपको HDFC bank के टोटल 42 शेयर्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। यानी जो मर्जर है उसमें ये रेशियो रखा गया है कि हर 25 शेयर होल्ड करने वाले HDFC के उनको 42 शेयर्स प्रोवाइड किए जाएंगे HDFC bank के। तो ये कंपनी के द्वारा देखिए पूरा तरीके से रेशियो डिसाइड कर दिया गया है और रेशियो पहले से बता दिया गया, ये भी अच्छी बात निकली। अदरवाइज देखिए मार्केट में यही ख्याल रहता कि हाँ कब कितना रेशियो होता, हो सकता है कि उस कारण स्टॉक मार्केट में और बड़ी तेज़ी आ जाती, because किसी को रेशियो पता नहीं होता है तो डेफिनेटली देखिए स्पेकुलेशंस तो चलेंगे ही और वो होता हुआ देखने को मिलता। अब इससे देखिए पूरा अगर आप देखेंगे कंपनी के अंदर साफ साफ हर इंफॉर्मेशन दी गई है। सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन तो दोस्तों यही कि देखिए जो भी एसेट्स है, जो भी लायबिलिटीज़ है HDFC की, HDFC की टोटल एसेट्स वर्थ करती है six lakh twenty three thousand four hundred twenty crore, बहुत बड़ा अमाउंट है। और जो टर्नओवर किया गया है पूरा, तो ये जो पूरा है एसेट्स और जो पूरी लायबिलिटीज़ है वो HDFC bank के अंदर ट्रांसफ़र की कर दी जाएगी। और HDFC अगर अब आप देखेंगे तो जैसे मैंने कहा HDFC bank पूरा 100% आपको पब्लिक एंटिटी होती हुई देखने को मिलेगी। और HDFC के अंदर जो भी प्रमोटर्स होल्डिंग्स है वो सारी आपको जाती हुई देखने को मिल जाएगी। यानी अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो होली ओन जो HDFC था वो अब आपको रहता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। ये बात इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये मर्जर कब तक प्लेस करेगा, कहा जा रहा है कि क्यू टी, क्यू टू और क्यू थ्री, जो क्यू टू और क्यू थ्री आपको आता हुआ देखने को मिलेगा उसके अंदर ये मर्जर पूरा हो जाएगा। यानी क्यू टू क्यू थ्री तक माना जा रहा है कि जो मर्जर है पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा। ये कंपनी के द्वारा ये भी इंफॉर्मेशन दी गई है। तो डेफिनेटली मर्जर बहुत शानदार है, मर्जर बहुत बढ़िया है। एंड अगर आप इसके स्टॉक होल्ड करते हैं देन अनडाउटेडली आपके लिए पॉजिटिव चीज़ है। हाँ, काफ़ी जगह थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन डिले है, वो आपको आती हुई देखने को मिलेगी, तो बहुत चीज़ें क्लियर होती हुई देखने को मिलेगी। Because AMC business का क्या होता हुआ देखने को मिलेगा, क्या वो अलग ही ट्रैक पे चलता हुआ देखने को मिलेगा, बाकी जो आईजीएफसी है उसमें क्या होता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें हैं जिसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। और जहाँ पे HDFC ने खुद ने इन्वेस्ट कर रखा है वो HDFC bank के पास किस तरह से जाता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि HDFC इन्वेस्टमेंट और HDFC holdings जो है उसके उसने काफ़ी कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है, भले वो कोई सी भी हो, तो वो जो इन्वेस्टमेंट है वो HDFC bank के अंदर किस प्रकार से जाता हुआ देखने को मिलेगा। ये सब चीज़ें हैं जिसके ऊपर देखिए यहाँ पे फोकस करना है। लेकिन हाँ, कंपनी के द्वारा साफ-साफ कहा गया है कि HDFC अगर आप देखेंगे तो वैसे ही बहुत शानदार करता हुआ देखने को मिल रहा था, और आगे भी अगर आप देखेंगे हाउसिंग डेवलपमेंट कंपनीज के लिए बहुत कुछ आता हुआ देखने को मिलने वाला है। ये कंपनी के द्वारा साफ-साफ कहा गया है, भले वो कुछ भी हो, रेरा हो, कोई भी रिलेटेड चीज़ें हो, वो बहुत पॉजिटिव रहता हुआ देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल मैं आपको एक बात ये समझा सकता हूँ कि जो मर्जर है ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत शानदार होता हुआ देखने को मिला है, डेफिनेटली अनएक्सपेक्टेड टू एक्सपेक्टेड होता हुआ देखने को मिला है। किसी को नहीं पता था कि आज हो जाएगा, लेकिन हाँ, बातें चल रही थी बहुत सालों से, तो कभी ना कभी तो होना ही था। और अगर आप, आप देखेंगे तो मर्जर्स का वैसे ही बहुत सारी कंपनीज अनाउंसमेंट करती हुई देखने को मिल रही है। और आगे भी अगर कोई बड़ी-बड़ी कंपनीज, भले वो बजाज हो, भले वो एम एन एम हो, करते हुए देखने को मिले तो वो कोई बड़ी बात नहीं होगी। बिकॉज मर्जर अगर आप देखेंगे एक स्टेप होता है जहाँ पे ग्रोथ आपको और देखने को मिलेगी। और यहाँ से कंपाउंडिंग समझिए, क्योंकि कोई नहीं सोच सकता था कि एक दिन में HDFC 15% बढ़ सकता है या फिर HDFC bank 14% 15% बढ़ सकता है, वो आज होता हुआ देखने को मिला है। यही होता है दोस्तों अच्छी कंपनीज के अंदर पैसा लगाने का मतलब कि देखिए कभी ना कभी तो ये आपको पैसा अच्छा खासा इतना कमा के दिख जाएगी, कोई सोच नहीं सकता है। और अभी आप समझेंगे कि देखिए मार्केट कैप में बड़ा उछाल आया है तो डेफिनेटली आता हुआ देखने को मिला है। बट जैसे मैंने कहा कि अब मार्केट कैप जो है वो कंबाइंड हो जाएगी, तो HDFC bank जो है वो बेसिकली एक बहुत बड़ा जायंट आपको होता हुआ देखने को मिलने वाला है मार्केट के अंदर। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया सब आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन सा पार्ट नहीं आया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.